हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आज मैं फिर आपके साथ एक नई वीडियो लेकर। आज मैं आपको बताऊंगी ब्रश करने से पहले पानी पीने के फ़ायदे। जी हाँ, सुबह अगर आप ब्रश करने से पहले बासी मुंह से पानी पिएंगे तो आपकी पाचन शक्ति बढ़ेगी, जिसके फलस्वरूप आप जो भी खाएंगे वो आसानी से पच जाएगा। शरीर में गंदगी जमा होने के कारण कई बीमारियां जैसे आलस्य आना, पिंपल्स होना, पेट के रोग, अपच की समस्या हो सकती है। अगर आप सुबह ब्रश करने से पहले पानी पीते हैं तो विषैले तत्व शरीर से बाहर निकल जाते हैं। शरीर को सुबह हाइड्रेट करना ज़रूरी है। जब आप सोते हैं रात में तब आपका शरीर पानी का इस्तेमाल कर लेता है, जिससे कभी-कभी आपको प्यास लगती है और आप रात में उठकर पानी पीते हैं। इसलिए आपको सुबह उठकर पानी का सेवन करना चाहिए ताकि शरीर में पानी की कमी ना हो। ब्रश से पहले पानी पिएंगे तो मुंह में नहीं जमा होंगे बैक्टीरिया। जी हाँ, आप मुंह में अगर जर्म्स और बैक्टीरियास रात में समय बढ़ जाते हैं। अगर आप सुबह ब्रश करने से पहले पानी का सेवन कर लेंगे तो सुबह जर्म्स फ्री हो जाएंगे और उसके बाद ब्रश करना ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। रोग प्रतिरोधक क्षमता भी आपकी बढ़ेगी। अगर आप सुबह ब्रश करने से पहले पानी का सेवन करेंगे तो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी। अगर आपको खांसी या कोल्ड के लक्षण जल्दी जल्दी होते हैं तो आपको सुबह पानी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। सुबह सुबह बासी मुंह पानी पीने से बाल और स्किन भी अच्छी रहती है। सुबह बासी मुंह पानी पीने से हाई बीपी और हाई शुगर से भी बच सकते हैं। सुबह ब्रश करने से पहले पानी का सेवन करेंगे तो हाई बीपी की समस्या से बच सकते हैं और ब्लड शुगर लेवल भी कंट्रोल होगा। एक्सपर्ट ऐसा मानते हैं सुबह ब्रश किए बिना अगर आप पानी पीते हैं तो मोटापे की समस्या से भी बच सकते हैं। वज़न कम करना चाहते हैं तो आपको सुबह ब्रश करने से पहले पानी पीने की आदत डालनी चाहिए। सुबह ड्राई माउथ की समस्या के कारण मुंह में बदबू आती है। अगर आप सुबह उठकर पानी का सेवन कर लेंगे तो मुंह से बदबू आने की समस्या से बच सकते हैं। ड्राई माउथ की समस्या तब होती है जब सलाइवा का प्रोडक्शन कम हो। मुंह में बैक्टीरिया को ख़त्म करने के लिए सलाइवा ज़रूरी है, पर सोते समय सलाइवा का कम स्तर मुंह में बैक्टीरिया को बढ़ा देता है, जिसके चलते मुंह में बदबू आती है। इसलिए आपको सुबह ब्रश करने से पहले पानी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। ब्रश करने के बाद आपको ना सिर्फ पानी का सेवन बल्कि किसी भी खाने की चीज़ को अवॉइड करना चाहिए।
आप ब्रश करने के बाद पानी पी लेते हैं तो उससे टूथपेस्ट का गुण कम हो जाता है। आपको ब्रश करने के पंद्रह बीस मिनट बाद ही कुछ खाना या पीना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर हमारी दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अब मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।